नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स देखिए, ये सुबह का टाइम है। मैं सुबह में जल्दी उठी और अपने चूल्हे की साफ़ सफाई में लगी हूँ। तो आज मैं कुछ अलग तरीके से लिपाई करने वाली हूँ। रोज़ दिन मैं सिंपल वाला लिप करके दिखाती हूँ आप लोगों को। तो आज मैं टाइल्स के स्टाइल में कुछ लिपाई करके देखने वाली हूँ, दिखाने वाली हूँ आप लोगों को। तो उतना ज़्यादा मैं नहीं लिपती हूँ, मैं भी ट्राई करके देख रही हूँ कैसा लगता है। मैंने एक वीडियो में देखा था, बहुत सुंदर लग रहा था तो मैं भी ट्राई की है कि कैसा लगता है। मैं भी अच्छा से, अगर अच्छा लगेगा तो मैं भी उसी टाइप का लिप लिपाई करके आप लोगों को मैं दिखाऊँगी। तो यहाँ पर देखिए, मैं चाय बना रही थी, सुबह का चाय है ये। तो हमारा चाय नहीं टपका है अभी तक, चाय को खलने में कुछ टाइम लगेगा। और यहाँ पर चाय मेरा खोल जाता है और अभी सभी नहीं उठे हुए हैं और मेरा चाय बनते बनते यहाँ पर देखिए रोहन के पापा भी उठ गए हैं, यहाँ पर रोहनी भी उठी है और वो खांस रही थी तो उसको पूछ रहे थे कि तबीयत ख़राब है क्या? तो वो बोल रहे थे कि हाँ खांसी है। तो फिर उनको दवा लेने के लिए भी जाना है। तो यहाँ पर मेरा चाय बन गया था, मैं चाय अभी दूँगी सभी के लिए, चाय निकाल रही हूँ। अभी खाना चढ़ा दी है और बाहर का साफ़ सफाई हो गया है। सुबह का टाइम में मैं पहले साफ़ सफाई कर लेती हूँ, उसके बाद चाय पानी मैं सभी को देती हूँ। यहाँ पर मेरा सब्ज़ी बन रहा था आलू और लौकी लौकी की तो लौकी को मैं काट दी है और आलू को भी। उसके बाद यहाँ पर चढ़ाने के लिए मैं आ गई हूँ। तो यहाँ पर मेरा तेल गरम हो गया था, फिर यहाँ पर डाल दिए थे प्याज। प्याज को भून लेंगे अच्छी तरह से, उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पर सब्ज़ी। तो देखिए मेरा सब्ज़ी भी एक कढ़ाई में डाल दिए हैं धोने के लिए। और यहाँ पर रोहन को मैं नहा दी थी खाना वाना बनाने के बाद, तो ये नहा धो करके बोल रहा था मुझे सोना है, तो सोने के लिए इसको हम दे देते हैं। सभी को खाना वाना खिला लेने के बाद ही हम इसको नहा दिए आज, और नहीं तो सबसे पहले नहाना खोजता है, ये नहाने खोजता है, लेकिन आज मैं बाद में ही नहला दी। उसके बाद देखिए यहाँ पर रोहन को सुलाने के बाद मैं आ गई हूँ बर्तन धोने के लिए, लेकिन रोहन अपने से उठ के आ जाता है और वो भी लग जाता है बर्तन धोने के लिए। मैं डांटती भी हूँ कि तुम क्यों आया है, तो वो जब बर्तन का आवाज़ सुनता है और उठ के आ जाता है। बहुत चालाक है। मैं उसको सुला दी थी, वो आँख बंद करके सो गया था, लेकिन जब बर्तन में धोने लगी तो उसका आवाज़ पहुँच गया उसके पास, तो दौड़ के आ गया। और उसके बाद देखिए मैं बर्तन धो ली, फिर ये कपड़े थोड़ा सा मैं रखी थी धोने के लिए, तो उसे भी मैं धो देती हूँ। अभी बच्चे नहाए हैं, वो कपड़े हैं, और पहले से एक दो था तो मैं नहीं धोई थी, अभी मैं सभी को धो लूँगी। उसके बाद आजकल धूप भी उतना ज़्यादा नहीं आता है, आज तो धूप है, बहुत अच्छी है। मेरा लिपाई पुताई भी बंद हो गया है धूप नहीं के कारण, क्योंकि बारिश हो जाती है अचानक, फिर मेरा लिपाई पोताई सब बेकार हो जाता है। इसलिए एक दो दिन से मैं लिपाई भी नहीं कर रही हूँ। मेरा दीवार को छपाई भी करनी है, बहुत बेकार लग रहा है बाहर का दीवार देखने में, लेकिन क्या करें, अभी बारिश हो जाती है तो फिर बेकार हो जाता है लिपना छापना इसलिए। तो आज तो धूप दिखाई दे रहा है अभी, लेकिन थोड़ा देरी के बाद फिर से बारिश ही हो जाती है। तो इसलिए मैं लिपाई पोताई की काम अभी छोड़ दी हूँ। और अभी यहाँ पर मेरा कपड़े को मैं खंगार लेती हूँ, उसके बाद यहाँ पर हम आ गए हैं इसको टांगने के लिए बाहर। देखिए मौसम अभी भी थोड़ा सा दूसरा लग रहा है। और यहाँ पर मेरे भाई आ गए थे, मेरे भाई लगते हैं रिश्ते में तो वो आ गए थे। मेरी भतीजी भी आई है मतलब भतीजी लगती है ये और वो भाई लगते हैं तो दोनों में शादी कर ली है। तो मैं दोनों को, उसको भाई ही मानती हूँ और इसको भतीजी ही मानती हूँ। तो ये आए हुए थे तो मैं, मुझसे मिलने के लिए आ गए हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं सभी कपड़े को भी टांग लूँगी। और उन्हें मैं बोल रही थी, चलो अंदर में बैठो, मैं कपड़े पसार करके आती हूँ। तो फिर मेरे भाई हो सो चल गए घर मतलब घर में बैठने के लिए। उनके पापा हैं, रोहन के पापा सब है घर में तो चले गए हैं और मे, मेरे साथ है ये। तो इनके चार, तीन चार बेटियाँ मतलब तीन की चार बेटियाँ हैं और एक बाबू है। तो यहाँ पर देखिए दोपहर होने के बाद यहाँ पर हम आ गए हैं साग तोड़ने के लिए। सनई का साग बहुत दिनों से नहीं खाए हुए हैं। अब हमारे खेत में डाले हैं सनई का फूल और राहड़ राहर, लेकिन राहड़ का तो पता ही नहीं चल रहा है, इतना ज़्यादा घास निकल गया है कि मेरा से भी बड़ा बड़ा घास है और इसमें सनई फूल का भी पता नहीं चल रहा है और जो राहड़ डाले हुए हैं वो तो और भी नहीं दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर साग तोड़ने के लिए हम लोग एक डंडा ले लिए हैं, उसके बाद हम उसको अच्छे से इधर उधर कर लेते हैं, उसके बाद हम जाते हैं साग तोड़ने के लिए, क्योंकि बहुत झुंड हो गया, इतना ज़्यादा घास हो गया, मैं घास भी नहीं उखाड़ी थी और वो कांटा वाला घास है तो थोड़ा सा ठेकते हैं तो कांटा भी लग जाता है हाथ पैर में। तो इसको हम निकाल भी नहीं दिए पहले जब बालक था, अभी तो बहुत बड़ा हो गया और उसका कांटा भी निकल गया है तो बहुत ज़्यादा इधर उधर ठेक जाता है हाथ पैर में तो खुजली आने लगता है। तो हम एक डंडा पकड़ लेते हैं और डंडा से ही टार लेते हैं इस तरह से, एक साइड कर लेते हैं, उसके बाद हम जाते हैं साग तोड़ने के लिए। यहाँ पर रोहिणी भी आई है, इसको थोड़ा तबीयत ठीक नहीं लग रहा है, फिर भी मेरा पीछे पीछे आ रही है। और बच्चे होते हैं ना, जब तबीयत ख़राब होता है तो माँ को छोड़ते नहीं है, तो उसी टाइप का ये है। तो साग उग तोड़ लिए हैं, उसके बाद देखिए मैं शाम के टाइम में मैं ट्राई कर रही थी अपने पिंडा में लिपाई करके इस तरह से टाइल्स का स्टाइल में। तो कैसा लगा आप लोग को तो ज़रूर बताइएगा कमेंट में। आप लोग लाइक करना भूल जाते हैं, कमेंट्स करना भूल जाते हैं, प्लीज़ ऐसा मत करिए, कमेंट्स लाइक करिए, कमेंट्स करिए, मुझे भी बताइए कि कैसा लगता है आप लोगों को। यदि आप लोगों को अच्छा लगेगा तो मैं फिर से इस तरह का वीडियो मैं पूरे घर में लिपाई करके आप लोगों को दिखाऊंगी।
तो यहाँ पर देखिए मैं डिजाइन वाला लिपाई कर रही हूँ, एक है मिट्टी वाला और एक है गोबर वाला। तो मैं शुरुआत कर रही हूँ लिपने के लिए तो थोड़ा सा ख़राब भी लगेगा, लेकिन जब आदत बन जाएगी लिपने के लिए तो अच्छा भी लगेगा। यहाँ पर सूखा नहीं है, इसलिए थोड़ा सा पहचान में नहीं आ रहा है, लेकिन जब सूख जाता है तो अच्छा ही लगता है। तो आप लोगों को कैसा लगा आप बताइएगा कमेंट में। देखने के लिए तो अच्छा लग रहा था और जब सूखेगा तो और भी अच्छा लगेगा। अभी कच्चा कच्चा है तो पहचान में नहीं आता है कौन कौन सा कलर है। तो यहाँ पर एक तो है सफ़ेद वाला मिट्टी और एक है गोबर वाला। तो गोबर और मिट्टी दोनों का मिला करके हम बना दिए हैं टाइल्स वाला स्टाइल। तो ज़रूर बताइएगा आप लोग कमेंट में कैसा लगा। और इस तरह का लिपाई करने में थोड़ा मेहनत तो लगती है, लेकिन सुंदर भी लगता है देखने में। आदमी बोलते हैं कि क्या की है, कौन स्टाइल का लिपाई की है, ऐसे बातें करने लगते हैं देख करके। और बच्चे भी बहुत खुश हो रहे थे, आज कुछ अलग तरीका से लिपाई की है कह करके। लेकिन मैं ऐसे बहुत ही मतलब पहली बार ही इस तरह का लिपाई कर रही हूँ, दूसरा स्टाइल वाला। तो अभी हम पूरे पिंडे में लिपाई करेंगे इस तरह से। आप लोग बने रहिए मेरे वीडियो में पूरे लास्ट तक। और ज़रूर बताइएगा दोस्तों, मुझे सपोर्ट करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, मुझे भी वन के पूरा दीजिए ताकि मेरा वन के हो जाएगा। फिर उसके बाद में फिर से अच्छे अच्छे वीडियो लेकर के आऊँगी। तो देखिए उधर सूख गए हैं तो थोड़ा सा पहचान में, उतना ज़्यादा नहीं सूखा है, बस सूख रहे हैं। तो पहचान में आ रहा है, उधर सुंदर लग रहा है, इधर इधर कच्चा है, इधर चटास मारता है, बारिश हुई थी कल भी तो यहाँ पर सूखा नहीं है ज़मीन तो और भी कच्चा हो जाता है, तो फिर पहचान में नहीं आता है, तो थोड़ा देखने में ठीक नहीं लगता, लेकिन जब सूख जाता है ना तो अच्छा लगता है। और मैं इसी टाइप का मेरा किचन के पास भी बनाने वाली हूँ, तो इस टाइप का आप लोग को वीडियो देखना है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए मेरा चैनल को, ताकि मैं इसी तरह से वीडियो जब भी डालूँ तो आप लोगों के पास पहुँचे सबसे पहले। और यहाँ पर देखिए मेरा लिपाई पूरा हो रही है इस पिंडा में, और इधर भी बनाना है हमको। और अभी ज़मीन को नहीं लिपाई करूँगी, अभी भी ज़मीन मेरा सूखा नहीं है अच्छे से, क्योंकि बारिश ही बारिश होती है। देखिए कैसे लग रहे हैं, बहुत अच्छे लग रहे हैं। ये धूप थोड़ा सा चमक रहा है, कभी-कभी धूप निकलते हैं तो कभी कभी बारिश होते हैं। आजकल मौसम का कोई टाइम टेबल नहीं है, कब बारिश होगा कब क्या होगा पता ही नहीं चलता है। मेरा कपड़ा भी सूख नहीं पाता है इस मौसम के वजह से, एक दो दिन में सूखता है। तो इसी टाइप का वीडियो मैं लेकर के आती रहूँगी। तो चलिए आज के लिए इतना ऐसा रहेगा। चलिए बाय बाय।